हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class 4 की इंग्लिश की worksheet नंबर 17 करने जा रहे हैं, जो कि है 24 अप्रैल 2021 की। आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड से ली गई है। यूनिट है इसका 1 WAKE UP, page number 2 से लेकर 5। तो बच्चों देखिए, worksheet को शुरू करने से पहले आपको अपनी ये वाली पोयम, जिसकी ये worksheet है, WAKE UP वाली पोयम पढ़नी होगी, अच्छी तरीके से समझनी होगी और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए और इस पोयम को अच्छी तरीके से समझ लीजिए। ठीक है, समझने के बाद फिर आप इस worksheet को देख सकते हैं, जिससे आपको ये अच्छी तरीके से समझ भी आ जाएगी। ओके, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है पोयम की, ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Mindboostingclasses को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे सबसे पहले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास ही पहुंच सके। तो चलिए बच्चों, good morning students. Do you know that getting up early in the morning has a number of benefits? तो यहाँ बोला गया है, शुभ प्रभात बच्चों, कि आपको पता है कि जल्दी जगने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। The air is fresh and the warm sunshine welcomes the early riser. तो सुबह जगते हैं तो जो हवा होती है वो एकदम शुद्ध होती है और जो सूरज की किरणें होती हैं वो जल्दी जगने वाले का स्वागत भी करती हैं। You can hear the chirping of the birds. जल्दी जगकर आप चिड़ियों की चूं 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 ची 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 जो वो चिर्पिंग करती हैं ना, ये सब सुन पाते हैं। You can also see squirrels running around the tree. सुबह जगकर आप स्क्विरल्स देख पाते हैं, गिलहरियाँ देख पाते हैं जो कि पेड़ों के आसपास घूमती रहती हैं। The bees buzz around the sweet smell of the flowers. और जो बीज होती हैं, मधुमक्खियाँ होती हैं, वो आसपास फूलों के घूमती हैं। Cool wind blows and makes the early riser happy and cheerful. और ठंडी ठंडी हवा चलती है और जो जल्दी जगने वाला होता है वो बहुत खुश हो जाता है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, read the passage given above and write the words that end with I N G. One has been done for you. तो ये जो मैंने आपको पूरा पढ़कर सुनाया, इसे आप एक और बार पढ़ेंगे और इसमें जो भी शब्द आई एन जी से ख़त्म हो रहे हैं उनका यहाँ पर नाम लिखेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए, एक आपके लिए कर भी रखा है, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर देखिए जो मॉर्निंग है इसके अंत में आई एन जी आ रहा है, तो इसको हम लिख देंगे पहले नंबर पे मॉर्निंग। ओके, तो मॉर्निंग हो गया। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। Do you know that getting up early in the morning. अब यहाँ देखिए गेटिंग, अगर हम गेटिंग को देखें तो गेटिंग के भी लास्ट में क्या आ रहा है, आई एन जी। तो आई एन जी वाला ये भी शब्द हो गया, तो गेटिंग लिख देते हैं। उसके बाद आगे हम बढ़ते हैं, आगे कोई शब्द हो तो उसे ढूंढते हैं हम लोग। ठीक है, Has a number of benefits. The air is fresh and the warm sunshine welcome the early riser. You can hear the chirping. अब अगर आप चिर्पिंग को देखें तो चिर्पिंग के लास्ट में भी I N G आ रहा है, तो चिर्पिंग भी हम यहाँ पर लिख देंगे। You can also see the squirrels running around the trees. तो यहाँ देखिए रनिंग, रनिंग में भी लास्ट में I N G आ रहा है, तो रनिंग भी इधर आ जाएगा। ठीक है, तो ये सारे शब्द थे जो आपको यहाँ लिखने हैं। ठीक है, इन्हें आप लिख लेंगे। उसके बाद देखिए आगे हम बढ़ते हैं। Question number 2, now that you know the benefits of rising early in the morning, let's read aloud stanza from the poem Wake Up from your text book Marigold. तो जब आपको पता चल ही गया है कि जल्दी जगने के कितने सारे फ़ायदे हैं, तो अब हम आपकी पोएम WAKE UP यानी जल्दी उठो में से एक स्टेंजा पढ़ते हैं, एक पैराग्राफ पढ़ते हैं, कड़ी पढ़ते हैं। ठीक है, तो चलिए हम आपकी पोएम WAKE UP में से एक कड़ी पढ़ते हैं। Wash and dress and come on out, everyone is up and about. तो यहाँ बोल रखा है अपने हाथ मुंह धो लो और कपड़े पहनो और बाहर आओ, क्योंकि सब लोग क्या है, जग चुके हैं। The cow, the horses, the duck and the sheep. जो गाय होती हैं, जो घोड़े होते हैं, डक होती है, शीप होते हैं, ये सारे जग चुके हैं। The tiniest chicken cheep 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 wake up. और जो छोटी सी चिकन है, चिकन यानी मुर्गा का बच्चा जो ची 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 करता है ना, तो वो सबसे छोटा चिकन भी जग चुका है और वो चीप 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 कर रहा है और बोल रहा है जगो जगो WAKE UP, है ना। तो ये हमारी लास्ट कड़ी थी, लास्ट हमारा ये पैराग्राफ था पोएम का। ठीक है, ये आपको इधर दे रखा था और हमने इसको पढ़ा। इस पोएम को पूरा पढ़ने के लिए जो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है ना, उधर आप जाइए और उस वीडियो को देख लीजिए। नेक्स्ट देखिए, write the name of two animals that you can see around your home early in the morning. तो क्वेश्चन थर्ड में आपको दो जानवरों के नाम बताने हैं जो आप सुबह उठकर अपने आसपास देखते हैं। तो जब आप सुबह उठते हैं तो आपके आसपास क्या-क्या आपको मिलता है? काउ, कैट, है ना, गाय मिलती होगी, बिल्ली मिलती होंगी, कुत्ते मिलते होंगे, डक मिलती होंगी। ये सब जानवर के नाम, ये सारे जानवर के नाम आप इधर लिख सकते हैं। ठीक है, तो मैंने काउ लिख दिया और कैट लिख दिया है। फिर फोर्थ क्वेश्चन है, write the names of two birds that you can see if you wake up early in the morning. अगर आप जल्दी जग जाते हैं सुबह को तो आपको कौन-कौन सी चिड़ियाँ दिखती हैं? जैसे जब हम सुबह जल्दी उठते हैं तो हमें पिजन दिखते हैं, पिजन कबूतर दिखते हैं, है ना, स्पैरो दिखती हैं, छोटी-छोटी चिड़ियाँ दिखती हैं। तो पिजन और स्पैरो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, do you know the sounds made by the animals and the birds in the poem? Write the sound made by them below. You can take the help from the help box. तो आपको पता है पोएम में जो सारे जानवर थे उन्होंने कुछ ना कुछ आवाज़ की थी, तो क्या-क्या आवाज़ की थी ये आप लिखिए और बताइए कि कौन सा जानवर कैसी आवाज़ निकालता है, ये आपको क्वेश्चन में बताना है।
Sound made by a horse, एक घोड़े के द्वारा की गई आवाज़ कैसी होती है? नहीं है, नहीं है, ऐसे होती है ना, तो यहाँ आ जाएगा नहीं है। उसके बाद sound made by a duck, एक डक कैसे करती है? क्वैक क्वैक, तो यहाँ हम लिख देंगे quack. Sound made by a chicken, एक चिकन कैसे करता है? क्लक क्लक, तो यहाँ हम क्लक लिख देंगे। Sound made by a sheep, एक शीप कैसे करती है? प्लीट प्लीट, तो यहाँ पर हम प्लीट लिख देंगे। ठीक है, ये सब आप भर लेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, there are many words hidden hidden in the word chirping, like chin, chirpin, ring etcetera. Similarly by using the letters of the word creatures make new words, one has been done for you. तो यहाँ पर देखिए चिर्पिंग को आप देखिए, चिर्पिंग में कई सारे शब्द छुपे हुए हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम चिर्पिंग को देखें तो सबसे पहला शब्द यहाँ पर क्या छुपा हुआ है? सी एच आई और एक एन इधर का ले लीजिए, सी एच I N, चिन, है ना। उसके बाद नेक्स्ट शब्द यहाँ पर क्या छुपा हुआ है देखिए बच्चों, C H I R P, यहाँ पर चिर्प। उसके बाद नेक्स्ट क्या छुपा हुआ है? पी I N pin, है ना। उसके बाद रिंग भी छुपा है, R I N G ring. देखिए आर ये रहा, I N G ये रहा, रिंग बन गया, है ना। रिंग यानी अंगूठी। तो यानी चिर्पिंग में इतने सारे शब्द छुपे हुए हैं, इसके अलावा काफ़ी हैं। तो हमें क्या करना है, ऐसे ही शब्द क्रिएचर्स में ढूंढने हैं और नीचे लिखने हैं। जैसे यहाँ पर ए टी और यहाँ से ई, तो क्या बन गया ये? एट, है ना। एट का मतलब ये ईट की, खाने की थर्ड फॉर्म होती है। उसके बाद देखिए ईट, यहाँ पर देखिए ईट भी बन गया, ई ए टी ईट, यहाँ पर ये रहा ईट, ओके। उसके बाद देखिए क्रिएट, क्रिएट कैसे बना? C R E A T, यहाँ पर क्रिएट और इसका ही ये रहा क्रिएट, ओके। उसके बाद नेक्स्ट शब्द कौन सा बन रहा है? ट्री। देखिए T R E T R E E tree, okay. Next देखिए, नेक्स्ट कौन सा शब्द बनाया है मैंने यहाँ पर? रेड। रेड कैसे बन रहा है? यहाँ पर आप देखेंगे तो आर, ये रहा आर, यह ये ए हो गया और ये टी हो गया, आर ए टी रेड, ठीक है। तो इतने सारे शब्द इसमें बन रहे हैं, इसके अलावा काफ़ी बन रहे हैं, तो इनको आप यहाँ देखिए नीचे लिख दीजिएगा। तो ये हमारी आज की worksheet थी। I hope आपको अच्छी तरीके से समझ आई होगी और डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा WAKE UP पोएम की। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।